हेला दोस्तो कैसे हैं आप लोग स्वाकत है आपका रशओर रामन की में तो दोस्तो आज हम बनाने जा रहे हैं पांच एनुट में बनने वाली दरी सिंवला मिर्च की सब्जी तो दोस्तो चलते हैं अपनी किचन की ओर यहां पे मैंने एक पैन चड़ादिया गैंस के उपर उसे मेने ऑईल डाल दीया है मैं यहां पे मस्टर्ड ओउल यूज कर रही हूँ आप जो भी ओई उसके डाल दीजिएगा मैंने हाँ पर एक शिमला मिर्च कटी हुई इसमें डाल दी है अब मैं इसको थोड़ा सा तल लूँगी ज्यादा हमें इसको फ्राई नहीं करना है बस हलकेल की फ्राई हो जाएं फिर हम इसको निकाल लेते हैं हमने आदे चमत जीरा डाला है इसको भी मैं फ्राई कर लेती हू उसके बाद मैंने एक बारी कटावा प्याज लिया है थोड़ा सा लसन लिया है दोनों का मुच्छ से मिक्स कर देते हैं अब हम गोल्डन होने तक इसको इस तरह से फ्राई कर लेंगे मैंने यहापे दो हरी मिच्चे भी डाल दी है आपको अगर पसंद है तो आप डाल जीवा उसके बाद मैंने यहापे दो बारी कटे वे थोटे साइज के ही टमाटर थे अगर आपके बस बड़ा है तो आप एक ही ले सकते हैं अब मैं यहापे कुछ मसाले एड़ कर रही हूं एक चमच मैंने यहापे नमक लिया है आप सवाद के अनुसार ले सकते हैं आदा चमच धनिया पाउडर आदा चमच हल्दी पाउडर थोड़ा से मैंने भूनावा जीरा डाल दिया है हम यहापे थोड़ा सा पाने डाल कर मसाले को अच्छे से भून लेंगे इसकी फिलेम हम मेडियम ही रखेंगे हम इसको ढखका रख देंगे 2-3 मिनट तक ताकि हमारा मसा से मसाले में मिला लेते हैं अब मैं इसको भी लिड़ा कर 5-7 मिनट तक इस तरह से रख देंगे ताकि शिम्ला में अच्छे से पक चुकी है तो हम इसमें धहीं डालेंगे धहीं को में अच्छे से फेंट लेंगे यह 400 ग्राम के करिब धहीं है आपने एक बात का ध्यान नही है friends कि जैसे ही हम धहीं डालेंगे उसको हम सरफ दो मिनट तक इसमें पकने देंगे उसके बाद हमने गयांस की फिलम को बंद कर देना नहीं तो यह जाएगा और इसका टेश्ट भी खराब हो जाएगा धहीं डालने के बाद हमने इसे 2 मिनट ही गयांस के पर रखना है गयां दूसरी बात का ध्यान यह रखना है कि जब हम धहीं डालेंगे तो सिरफ हमें दो मिनट ही गयांस के पर रखना है ने तो मारा धहीं जो है फट जाएगा बच्छ दो बातों का अपने ध्यान रखना आपके अपके धहीं संव्लम इसकी सब्जी बनकर तैयार है दोस्तों बह बाई टेक केर